मेरे ख्यान से प्रकर्टी का प्रकोप तो साइद झेल जाते सक्ता का प्रकोप नहीं झेल पाए सक्ता आती है सक्ता जाती है उसका दवाओ के रूप में उपयोग यदि होता है तो वो गलत है आपके कारिक्रमों में 15 वर्ष देखा है सामाने तरीके से इस प्रदेश भी सब को चलता रहा मगर आज जिस तरीके की परिस्ति आइस देउरी विधान सबाद 6 तर में निर्मित हुई निर्मित हुई इसलिए कह रहा हूँ कि पिछले आठ वर्षों से भीया आपको भी अंदाजा है आपकी भी जानकारी में पिछले आठ वर्षों से इस एक्छक समान समारों का कारिक् अजय हुआ है यह पहले कभी नहीं हुआ फिर भी आपके आसिरवाद से इस जेओरी नगर के प्रभुद्जणों के आसिरवाद से और यहां मंच के पाएं तरफ बिराजमान जो समस्त वरिष्ट गुरुजन बिराजमान हैं उनके आसिरवाद से यह कारिक्रम अपनी गती को अपनी सोगमता को प्राप्त करते हुए आगे बढ़ेगा एक निरत्य आदिवासी संस्कृति को प्रदर्सित करने वाला निरत्य इस मंच से अभी कुछ समय बार प्रस्तित किया जाना है उस निरत्य की एक छोटी से भूमिका जरूर में आपके सामने बताना चाहता था कर् निरत्य आदिवासी संस्कैति को प्रदर्सित करने वाला निरत्य यहां से प्रदर्सित कर रहे वे तियार थे है और कर्मा निरत्य की यह विशेश्ता है कि भादो मास जो समय चल रहा है इस भादो मास की पूर मासे तस दिवस्पूर्व यह नर्त्य आदिवासी अंचलों में किया जाता हो लगभग ठीक समय यह कारीक्रम पढ़ रहा है कर्म पर ज्यादा भाग्य का कम भाग्य का सामन जस्ते हो कर्म के साथ इसलिए इस्वर की आराधना आवस्त्य खेंद्स लिए भकती आवस्त्य फेंचलों इस बात को प्रदर्शित करने के लिए यह कर्ma नर्त्य होता है कदम के ब्रच्ष की कहिने को आधिवासी बालक करके आंगन में इस्थापित करके उसके चारों करफ कर्म अनुरत्य किया जाता है मेरे ख्याल से बिद्यार्थी अब तक तक तैयार हो चुके होंगे कर्म दैविक संपदा का द्वार है कर्म दैविक संपदा का द्वार है विश्व के उद्कर्स का